नमस्कार। आइए आज आप सब लोगों को शनि देव जी की एक पौराणिक कथा सुनाती हूँ। शनिदेव, जिनके बारे में हम सबने सुना ही है, बल्कि काफी हद तक हम उनसे डरते भी हैं। कारण, हम सबने देखा है कि शनि देव जी की दृष्टि जिसके ऊपर भी पड़ती है उसके जीवन में काफी उथल-पुथल हो जाती है, है ना जी। आज की जो हमारी कथा है वो रावण और शनिदेव जी के बारे में है। रावण, जी हाँ, जो बेहद शक्तिशाली राजा था, इतना शक्तिशाली राजा था जिसने कि नौ के नौ ग्रहों को अपने कब्जे में कर रखा था और उनको वो अपने सिंहासन पर चढ़ने के लिए सीढ़ियों की तरह प्रयोग करता था। सुना था पहले आपने कभी? इंटरेस्टिंग है ना? जी हाँ। तो एक दिन नारद मुनि रावण की सभा में आए और उन्होंने ग्रहों की ये स्थिति देखी, उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तब उन्होंने शनिदेव जी से कहा कि आपकी दृष्टि जिस पर पड़ती है तब तो बड़ों बड़ों का विनाश हो जाता है, आप ऐसी स्थिति में कैसे पड़े हुए हैं? तब शनिदेव जी ने जवाब दिया कि मेरी दृष्टि रावण के ऊपर नहीं पड़ रही है, रावण ने हमें ऐसे रखा हुआ है कि हमारी पीठ पर होकर वो निकलता है। अगर आपके पास कोई उपाय है जिससे कि मेरी दृष्टि रावण के ऊपर पड़ पाए, तब मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरी दृष्टि पड़ने से रावण का क्या हो सकता है। नारद मुनि ने सोचा ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं है, एटलीस्ट वो इसकी ऐसा करने के बारे में कोशिश तो कर ही सकते हैं। ऐसा करने से बाकी ग्रहों की भी बहुत सहायता हो जाएगी। थोड़े दिनों बाद रावण की सभा में नारद मुनि फिर पधारे और उन्होंने रावण की बहुत तारीफ करी। तारीफ करने के बाद उन्होंने बोला कि रावण, तुम्हारी सभा में सब कुछ बहुत अच्छा है, केवल एक चीज के बजाय। उसने पूछा वो क्या चीज है, वो चीज आपको क्यों नहीं पसंद आई? उसने बोला ये जो सारे ग्रह जिनको आप सीढ़ियों की तरह प्रयोग करते हैं, इनको आपने पीठ के बल डाल रखा है। आप जब भी इनकी पीठ पर पैर रखकर अपने सिंहासन की तरफ बढ़ते हैं तो इनको बेहद पीड़ा होती है, पर वो पीड़ा आप देख नहीं पाते। क्यों ना आप इनको ऐसे लिटाएं कि आप इनकी छाती पर पैर रखकर अपने सिंहासन की तरफ जाएं और उस वक्त होने वाली पीड़ा इनके चेहरों पर, इनके मुखौटों पर देख पाएं। रावण को ये बात भा गई और उसने ऐसा ही करने का निर्णय लिया। और फिर उसके बाद क्या था, शनि की दृष्टि रावण के ऊपर पड़ गई और उसके बाद ही रावण ने सीता जी के अपहरण करने की योजना बनाई। सीता जी के अपहरण करने के बाद उसका जो हाल हुआ वो जग जाहिर है। रावण की लंका पर राम जी ने न केवल चढ़ाई की, रावण के, रावण को, रावण के भाइयों को, रावण के पुत्रों को, यहाँ तक कि उसके पौत्रों को भी मार दिया।
तो शनि देव की दृष्टि से कोई नहीं बच पाता। पर यहाँ मैं ये जरूर बताना चाहूंगी कि शनि देव न्याय के देवता हैं। अगर आपने कुछ गलत नहीं किया तो आपके साथ गलत नहीं होगा, इसलिए उनसे डरने की जरूरत नहीं है। अगली कथा मैं आपको सुनाऊंगी शिव जी के साथ ऐसा क्या किया शनि भगवान ने जिसकी वजह से आज तक उन्हें याद किया जाता है। Thank you for watching.